नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। मेरी एक दोस्त है जो डॉक्टर हैं, उनका जैसे ही नौकरी लगा तो मैं उनके पास विजिट किया, उनको कहा कि तुम्हें पैसे के मामले में जो भी डिसीजन लेना है मुझसे एक बार व्हाट्सअप करके ज़रूर पूछना है, और अभी तुम्हारा एक मैं एसआईपी का अकाउंट खोलूंगा और उसमें तुम्हें बीस हज़ार रुपये पर मंथ कंटिन्यू करना है। फिर उन्होंने कहा लेकिन मेरा तो प्लान एक घर लेने का है। तो मैंने कहा अभी तुम कहाँ पे रहती हो और कहाँ पे काम करती हो? तो उन्होंने कहा अभी जो ऑफिस है उसके बगल में ही एक घर है, वहाँ रेंट लेके रह रही हूँ और वहीं पे एक स्कूल भी है, बच्चे पढ़ने भी वहीं जा रहे हैं। तो मैंने उस समय उनको कहा था कि तुम्हें ऐसे ही 20 साल कंटिन्यू करना है, जैसे जैसे बताऊंगा वैसे वैसे करते जाओ, अभी ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करना है, धीरे धीरे समय आते आते सारे क्वेश्चन का आंसर तुम्हें पता चल जाएगा, जैसे बोल रहा हूँ वैसे करो। और ऐसा करते हुए उनको 8 साल बीत गए हैं, उनका कंफर्टेबल ज़िंदगी है, कोई भी मेडिसिन उनके ज़िंदगी में नहीं है। पर यदि एक छोटा सा काम कर लेते वो ज़िंदगी में कि वो अपना घर खरीद लेते, ये सब कुछ है, पर ये घर के सामने अपना लगा देते वर्ड कि एक कागज़ मुझे मिल जाए, अपना घर लेते, तो वो घर 20 किलोमीटर दूर होता ऑफिस से, बच्चे का स्कूल 10 किलोमीटर दूर होता, और इस तरह का यदि भाग दौड़ का जिंदगी जीते तो उनके जिंदगी में शुगर, बीपी, हाइपरटेंशन का मेडिसिन जरूर आ जाता, जैसे कि करोड़ों लोगों के जीवन में ऐसा चल ही रहा है। अब मैं आपको 8 साल में उनके एसआईपी का वैल्यू दिखाता हूं कि वो वैल्यू क्या है। बीस हज़ार रुपये पर मंथ किया, 8 साल पहले से एसआईपी चल रहा है, उनका जब पोर्टफोलियो देखता हूं तो 16% के रेट से उनचालीस लाख रुपया उनके पोर्टफोलियो में दिख रहा है। जबकि मैं उनसे 8 साल पहले जब मिला था तो उनको कहा था कि आपको ये एसआईपी 20 साल तक चलाना है, बीस हजार रुपये पर मंथ 8 साल से चल रहा है, आने वाले 12 साल तक और कंटिन्यू हो तो टोटल जमा करेंगे 48 लाख रुपया और वैल्यू बनता है तीन करोड़ उनचास लाख रुपया। ये पैसा किसी भी साधारण आदमी की जिंदगी में है ही नहीं, क्योंकि उन्होंने कभी जिंदगी में प्लान ही नहीं किया, कैलकुलेट नहीं किया। अगर उनके तरह से कोई भी कैलकुलेट करे तो ये पैसा जिंदगी में आएगा ही आएगा। जो लोग अपने जिंदगी में कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, चाहे आप कोई भी इन्वेस्टमेंट ले लीजिए, वो इस इन्वेस्टमेंट से बेहतर नहीं हो सकता है। आपको Mutual Fund के बारे में और कुछ जानना है और यदि आप Mutual Fund में नए हैं तो आप मेरे नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आप यदि आर्मी, एयरफोर्स, नेवी में ऑफिसर हैं, आईएएस ऑफिसर हैं, आईपीएस ऑफिसर हैं, तो आप अपने यूट्यूब में आप हमसे गूगल मीट करा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। Thank you so much.